इतिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा इतिहाद न्यूज में आप सबी का खैर मगदम है हाल ही में जशन मिलाद मनाए गया पर यहाँ मैं पूरी जिम्मदारी से कह रहा हूँ कि मिलाद की जुलूस में जिस तरह का तमाशा कुछ नौजवानों की जानिब से किया गया यकिन उन शर्मनात कह सकते हैं कुछ लोग मुझे भला बुरा भी कह सकते हैं और इससे पहले भी कहा गया था जब इतिहाद न्यूज ने दस मुहर्रन के जुलूस पर कहा था दुनिया में अल्ला और उसके रसूल से बढ़कर कोई नहीं इमान का तकाज़ा यही है कि अल्ला और उसके रसूल पर इमान ल आशुके रसूल कहने वाले नभी के नाम पर नाच गाना करने की बिना पर दुश्मनों को डरा सकते हैं याद रखो कि जिस तरह तुम मॉबाइल से नजारों को रिकॉर्ड करते रहते हो उसी तरह से या फिर तुम करो या ना करो तुमारे हर लम हैं की रिकॉर्डिंग फर प्रश्राइब नियुक्त प्रश्राइब लेकर जंग के मैदान में पहुंचती और बच्छों को पेश करती नभी से महबत का तकाजा और महबत की इंतिहा देखिए जब नभी ने मना फरमाया तो कहती हैं कि अगर दुश्मन आपकी तरफ तीर चलाए तो मेरे इन मासूम जो जंग में शरीक होने के लिए अपने पंजों के बल खड़े हो रहे थे ताकि ये बड़े नजर आये और बच्छे कहकर नभी हमें बाहर ना निकाले आज हमें शर्माती है कि मासूम बच्चों को उन साबाओं के तालीम के बजाए पाउं थिरकते गुर सिकाए जा रहे ह आड में नभी की शान में गुस्ता की पनप रही हो कहां है वो जिम्मेदार कहां है वो डीजे के सावने फिल्मी धुन पर धुन लगा कर जशन मिलाग के नाम पर नाचने वालों को रोक नहीं सकते सुबह शाम नभी की शान में गुस्ता की करते हो हमें अफसोस नहीं होता और आसमान से अल्ला की मदद के तलबगार बनते हैं। वो 313 सारी दुनिया पे गालिब आज करोड़ों हैं गुलामी के हवाले। अगर आज हम पर हालात आ रहे हैं तो इसलिए नहीं कि एक्रदार पर फिरौन का भीज़ है। इसलिए कि हमने मुसा के सुन्नतों पर चलना चोड़ दिया है। हम कैसे फिजाए बदर पैदा करेंगे और कैसे फरिष्टे आसमान से कतार दर कतार जमी पर उतर सकते हैं। तारीख ने हमें यही पेगाम दिया कि अल्लार उसके रसूल पर यकी मौकम रखेंगे तो खजूर की छड़ियां भी तल्वारं को काट कर रख देती है। यहावा काउम हैं वक्त के फिरौन से कैसे टकराएगी जब इसे पता ही नहीं कि मुसल्मानियत क्या है। हमें कुछ देर रुक कर हमारा इतसाब लेना पड़ेगा, तारीख क्या औराक को खंगालना पड़ेगा, बुजर्गों के तारीख को दौराना पड़ेगा, क्या थे हम और क्या हो गए, वो वक्त गुजर गया जब हमने एकदाम किया था, और आलमी ताकत पसपाई पर से लेकर सनाज, जिरात, तिजारत, असलेशाजी और जंगी महारत तक हर शोवे में हम ही इमाम हुआ करते थे, और सारी दुनिया हमारे एक्तदार में थी, हमने युनानी तहजीब को तहजीब और तमद्दून को चैलिंज किया था, जुलमत कदा हिंद में अजाने दी थी, कैसर और किसरा को शिकस्ट जी थी, ती दजला और फराद के पानियों से वजू किया था, रोम और इरान की फिजा को अपने तोही नगमाओं और नारा तक्बीर से मुनवर वो मौत्तर किया था, हमारी तलवारों की धाक अरब से अज़म तक चाही हुई थी, हमारे गोड़ बहरिज जलमात यानिके अटलांटिक होसियन तक जाप पहुँचे थे, हमने अखवाम आलम को जहां बानी के नए अंदाज सिकाये थे, सियासत के नए गुर और अखलाग समझाये थे, शुजात की नए दास्ता ने रकम की थी, जंग के नए वसूल और जाबिद खारे थे, खुद कीसी नजाते दहिंदा की इंतजार में है, जिनके खंदो पर मश्रीकों मखरिब के तमाम इंसानों की रहनुमाई के लिए भेजे गए थे, वो रहनुमाई के लिए दर बदर की ठोक रिखा रहे हैं, जिनके चरवाए भी इमाम हुआ करते थे, और आज हमारे इ और सियासी और आलमी मौसमों के बिगड़े हुए तेवरी ने मौत से कबल मौत का रास्ता दिखाते हैं। तेरा थे हमारे पास सिर्फ दो गोड़े सत्तर मौत आट तर्वारे और छेट जिर थी और मुकाबले में हजार तजरुबकार लशकर था लेकिन फता हमारी मुकदर ठहरी। बगर नहीं टली थे। जंग अखदसिया में हम तीस हजार से कुछ ज्यादा थे और मुकाबले में एक लाख एरानी थे जिन जिलत के साथ पस्तान होना पड़ा था। जंग यर्मुक में हम बतीस हजार थे और मुकाबले में दो लाख या साथ लाख रूमी थे। जंग स्पेन ने हम बारा हजार थे। जिसकी खायादत तारिक बिन जियाद कर रहे थे वतन से दूर भी थे और बेसरो सामानी सिक के आलम में थे। दुश्मन को शर्मनाक शिकल दी थी। पता नहीं हमारे अंदर वो क्या चीज थी। जिसने हमारे एक एक फर्द को सैंकड़ों पर भारी कर दिया था। ना हम मौ वाजदाद के नाम और इनकी दास्ताने आकर कब तक हमारी काम आती रहेंगी। आइस्ता हमारी हकीकत इन पर खुलते चली गई। इन्होंने जान लिया कि ये अंदर से खोखले हो चुके हैं। ये नाच गाने पर नाचने वाले ये मुसलमान बिखरे हुए हैं। इनके अपनी मकसद जिन्दगी बना लिए हमारी हकीकत दुश्मनों के सामने खुल चुकी है। यह की मानिया कि हम कभी भी जुलूस के जरीए दुश्मन को शिकास्त नहीं दे सकते हैं। जरूत है हमें 1400 साल पीछे जाकर काम्याबी तलाश करें। नभी की सच्ची महबत ही हमारी काम्याबी के जमानत हो सकती है। जाहिर अमाल या लिबास मुसलमान की पैचान तो करा सकते हैं। पर असल काम्याबी और कामरानी जब हम सब कुछ नभी की महबत में निचावर करने पर आमाद हो। अल्ला माइकबाल कहते हैं। वसीय आनी अमल में तुम हो नसारात में हुनूद ये मुसल्मान है जिने देखकर शर्माई यहूद हमारी तारीख ने हमारे लिए काम्यावी के रास्ते बनाए है काम्यावी बदर के मैदान से होकर ही मिलेगी नभी की शान में घुस्ता कि ना सिर्फ कहरे लाई को दावत देती है बलकर आखरत में भी प्रदारों को चाहिए जाने अन जाने में कहीं हम दुश्मनों का साथ तो नहीं दे रहे अभी वक्त हमारे हाथ में है इसलाग की जरूत है तर्बियत की जरूत है वरना आने वाले वक्त में आस्मानी आजाब से हम बच नहीं सकते हैं इत्याद न्यूज देखने के लिए अल्ला हाफिज